राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी Rohini Acharya ही अपनी Kidney अब अपने पिता लालू प्रसाद यादव को देंगी और उनका kidney transplant का जो प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से पूरी कर ली गई है। वहीं आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव कई बीमारियों से ग्रसित चल रहे हैं और कई लंबे समय से वो बीमार भी चल रहे हैं, जिसका इलाज उनका patna समेत दिल्ली में भी हुआ और उसके बाद अब singapore में उनका इलाज चल रहा है। singapore singapore से वो दीपावली के दिन ही लौटे हैं। वहीं आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव से एक जुड़ी खबर सामने आ गई है कि लालू प्रसाद यादव अपनी बेटी Rohini Acharya का Kidney नहीं ले रहे थे, लेकिन किसी तरीके से उन्हें समझाया गया और मान मनोबल हुआ और जिसके बाद Rohini Acharya और उनके लालू प्रसाद यादव जो है वो मान गए हैं और अब वो Rohini Acharya की Kidney ही लालू प्रसाद यादव को Kidney दिए लगेगा। यानी कह सकते हैं कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से जुड़ी खबर सामने आई है, जो हम अपने दर्शकों से साझा कर रहे हैं। इस वक्त जो खबर निकलकर सामने आ रही है कि लालू प्रसाद यादव 20 या 24 नवंबर को जो है दिल्ली से फिर वापस singapore जा सकते हैं और वहां उनकी इलाज पूरी तरीके से होगी। कई बीमारियों से ग्रसित हैं और लंबे समय से वो बीमार चल रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि उनकी बेटी Rohini Acharya Kidney देंगी। दरअसल इस मामले को सब कुछ तय हो गया है। बता दें कि पिछले दिनों ही लालू प्रसाद यादव अपने बेहतर इलाज के लिए singapore गए थे, जहां वे अपनी बेटी Rohini Acharya के घर पर ही रुके थे। तमाम तरह की चेकअप भी किए गए थे, जिसके बाद अब यह खबर आ रही है कि Rohini Acharya अब लालू प्रसाद यादव को अपना Kidney देंगी। वहीं kidney transplant की जो पूरी प्रक्रिया है वो singapore में हो चुकी है। वहीं आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की Kidney की बीमारी समेत अन्य बीमारियों से ग्रसित हैं। पहले उनका इलाज दिल्ली के एम्स में चल रहा था, अब वहीं आपको बेहतर इलाज के लिए वो singapore गए थे। वहीं अब जहां पर उनकी kidney transplant होगा, यह भी बता दें कि Rohini Acharya भले ही singapore में हैं, लेकिन वह आए दिन bihar की राजनीति से जुड़ी हुई रहती हैं। वो आए दिन कोई ना कोई जो है विपक्ष के बयानों पर ट्वीट के जरिए हमला भी करती हैं। बीजेपी चाहे हमला बोले या विपक्ष के कोई भी नेता हो, Rohini Acharya ट्वीट के जरिए अपना बयान जरूर देती हैं। वहीं आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की kidney transplant जो है नवंबर के महीने में ही होगी, जिसकी जिसको लेकर तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। ऐसी खबर सामने आ रही है कि लालू प्रसाद यादव पहले Rohini Acharya की Kidney नहीं ले रहे थे, लेकिन अब वो तैयार हो चुके हैं और Rohini Acharya उनकी बेटी जो है लालू प्रसाद यादव को Kidney देंगी और लालू प्रसाद यादव की Kidney जो है वो ट्रांसप्लांट हो जाएगा और उसके बाद लालू प्रसाद यादव पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएंगे और उनकी कई बीमारियों से जो जूझ रहे हैं उनका भी इलाज singapore में उनका चल रहा है। अब देखना होगा कि लालू प्रसाद यादव कब तक singapore के लिए रवाना होते हैं। जो खबर आ रही है वो सूत्रों के हवाले से ये खबर निकलकर सामने आई है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें thehdnews के साथ और देखते रहें thehdnews।